Hello everyone, welcome to our YouTube platform JRF Adda। सबसे पहले तो आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, गुड मॉर्निंग एवरीवन। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का five minute must know series में। आज का जो मस्ट नो सीरीज का टॉपिक रहेगा दोस्तों वो है हमारा CABE, यानी Central Advisory Board on Education, जो कि हाईएस्ट अथॉरिटी है state government and central government को एजुकेशन के रिगार्डिंग सलाह देने में। तो आज हम डिटेल से पढ़ेंगे CABE के बारे में, Central Advisory Board on Education के बारे में। एक बहुत इंपॉर्टेंट एजुकेशनल रिफॉर्म है जो भारत में किया गया था, अंग्रेजों के द्वारा किया गया था। तो आज इसके बारे में कंप्लीट डिटेल हम समझेंगे। सो, एक बार आप सब लोग सेशन को थोड़ा सा शेयर कर दीजिए जिससे कि बाकी स्टूडेंट भी हमसे जुड़े और इस टॉपिक को वो अच्छे से क्लियर कर पाए। चलिए तो शुरू करते हैं CABE के बारे में पढ़ना, Central Advisory Board on Education. सबसे पहले तो देखो इसकी फुल फॉर्म आपको बहुत अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। Central Advisory Board of Education, CABE की फुल फॉर्म क्या है आपकी? Central Advisory Board on of Education. ये दोस्तों एक एडवाइजरी बॉडी है, हाईएस्ट एडवाइजरी बॉडी है सेंट्रल गवर्नमेंट को भी और स्टेट गवर्नमेंट को भी, in the field of education. शिक्षा के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में ये सबसे हाईएस्ट एडवाइजरी बॉडी है, ठीक है, केंद्र सरकार के लिए भी और राज्य सरकार के लिए भी। पहली चीज तो आपको ये पता होनी चाहिए, पूछ ले कि भाई CABE है क्या, तो ये हाईएस्ट एडवाइजरी बॉडी है शिक्षा के क्षेत्र में, central government plus state government दोनों के लिए। इसके अलावा ये जो बॉडी है दोस्तों ये ओल्डेस्ट बॉडी भी है और मोस्ट इंपोर्टेंट एडवाइजरी बॉडी भी है। सबसे पुरानी और सबसे महत्वपूर्ण बॉडी है आपकी Central Advisory Board of Education. इसकी जो स्थापना है दोस्तों वो 1920 में हो चुकी थी, लेकिन आर्थिक तंगी के चलते 1923 में इसको डिसोल्व कर दिया गया था, लेकिन फिर 1935 में इसको दोबारा से रिवाइव किया गया गया। अब बात आती है कि इसकी जो स्थापना है वो किसकी सिफारिश पे की गई, तो यहां पे कलकत्ता यूनिवर्सिटी कमीशन आता है, जिसको हम बोलते हैं सेडलर कमीशन। जिसको क्या बोलते हैं? कलकत्ता यूनिवर्सिटी कमीशन का दूसरा नाम क्या है दोस्तों, आप बताओ, कमेंट करके बताइए सब लोग। कलकत्ता यूनिवर्सिटी कमीशन, तो कलकत्ता यूनिवर्सिटी कमीशन है ये 1917 1919 के बीच में आपका आता है, 1917 से 1919 के बीच में आता है, जिसको हम सेडलर कमीशन भी बोलते हैं, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं? सेडलर कमीशन, सेडलर आयोग के नाम से भी इसको जाना जाता है, जिसकी सिफारिश के आधार पर आपके CABE की स्थापना होती है 1920 में। इसकी सिफारिश के आधार पर CABE की स्थापना की जाती है 1920 में, सेडलर कमीशन की सिफारिश के। तो आपसे कोई पूछे कि CABE की स्थापना किसकी सिफारिश पे की गई थी, तो आपका सेडलर यूनिवर्सिटी कमीशन या कलकत्ता यूनिवर्सिटी कमीशन की सिफारिश पे इसकी स्थापना की जाती है। 1920 में इसकी स्थापना होती है, ये डेट आपको जरूर याद रखनी है, यहां से आपके सवाल आते हैं।
अब एक क्वेश्चन आपका आ सकता है कि ये जो CABE है दोस्तों, ये कि इसके चेयरमैन कौन होते हैं दोस्तों? तो इसके जो चेयरमैन होते हैं, है ना, वो हमारे जो शिक्षा मंत्री हैं, है ना, ministry of education, minister of education जो होते हैं, मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन, शिक्षा मंत्री। तो अभी हमारे शिक्षा मंत्री कौन है दोस्तों? धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, धर्मेंद्र प्रधान। तो धर्मेंद्र प्रधान है वो अभी CABE के क्या है? चेयरमैन है, है ना। ये क्या है अभी CABE के क्या है? चेयरमैन है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। और इसके वाइस चेयरमैन कौन होते हैं दोस्तों? इसके वाइस चेयरमैन होते हैं minister of state for the human resource development या ministry of education, ministry of state, ministry of education के स्टेट मिनिस्टर जो होते हैं वो हमारे कौन होते हैं? इसके वाइस चेयरमैन होते हैं। तो चेयरमैन कौन है अभी? धर्मेंद्र प्रधान इसके चेयरमैन है, क्योंकि वो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर है। और वाइस चेयरमैन कौन है? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के स्टेट मिनिस्टर होते हैं। अब ये आप मुझे बताओ कि हमारे स्टेट मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन कौन है, किसके हाथ में है अभी? इसके अलावा दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि फंक्शन ऑफ CABE, CABE के मेन मेन कार्य क्या है दोस्तों, के मुख्य कार्य, मुख्य कार्य क्या क्या है इसके CABE के। तो देखो सबसे पहले तो हम बात करें CABE के मुख्य कार्य की, तो to review the progress of education from time to time, education से रिलेटेड जो भी प्रोग्रेस है उसको टाइम टू टाइम आपको क्या करना है, उसका निरीक्षण करना, उसको रिव्यू करना है। दूसरा है दोस्तों to appraise the extent and manner in which the education policy has been implemented by the central and state government and other concerned agency to give appropriate advice in this. जैसे कोई एजुकेशन पॉलिसी है जो आपकी आई है, उसके बारे में कुछ एडवाइस देनी है, उस, उसमें कुछ रेक्टिफिकेशन करवाना है, तो वो भी CABE का काम है दोस्तों। ये दोस्तों advice regarding coordination between the central and state government, जो भी राज्य सरकार है, जो भी केंद्र सरकार है, शिक्षा से रिलेटेड उनके बीच में कैसे कोऑर्डिनेशन बैठे, उसके लिए आपका CABE है वो आपको एडवाइस करता है। चौथा पॉइंट है आपका, तीसरा हो गया आपका, चौथा है टू एडवाइस सुमोटो और on a reference made by made to it by the central government और एनी स्टेट गवर्नमेंट और यूनियन टेरिटरी और एनी एजुकेशनल क्वेश्चंस। ठीक है, तो ये जितने भी शिक्षा से रिलेटेड राज्य सरकार और केंद्र सरकार के जो भी काम है उनके ऊपर ये क्या करता है, एडवाइस करता है दोस्तों। सुमोटो भी दे सकता है, सुमोटो मतलब खुद से भी ये एडवाइस कर सकता है, या कोई राज्य सरकार या केंद्र सरकार इनसे राय मांगे तो CABE है वो अपनी क्या करता है, शिक्षा से रिलेटेड जो भी उनकी एडवाइस होती है वो सरकारों को देते हैं।
तो ये था आपका CABE, है ना। I hope आपको ये हेल्प करेगा। सभी के लिए स्पेशल डिस्काउंट आने वाला है, ठीक है, 22, 23, 24, तीन दिन आपके लिए स्पेशल डिस्काउंट रहेगा। उसमें जितने भी हमारे टेस्ट सीरीज हैं, जितने भी हमारे कोर्सेज हैं, उन सब पे दशहरे के उपलक्ष्य में आप सभी को डिस्काउंट दिया जा रहा है। आपको क्या करना है, डी टेन कोड यूज करना है और डी टेन कोड जैसे ही आप यूज करेंगे तो आपको तुरंत जितने भी हमारे कोर्सेज हैं, टेस्ट सीरीज हैं, उन सब पे आपको डिस्काउंट यहां से मिल जाएगा, ठीक है। तो ये टेस्ट सीरीज है आपकी पेपर वन की देख लीजिए, ठीक है, सात सौ निन्यानवे रुपए में आपको पेपर वन मिलेगा। Thirty one full length mock test आपको मिलने वाले हैं। और पेपर वन और पेपर टू की बात करें तो यहाँ पे भी thirty one full length mock test आपको मिलेंगे। लेटेस्ट पैटर्न है, डिटेल एक्सप्लेनेशन है, रियल टाइम इंटरफेरेंस के साथ में आपको मिलेंगे। ये पेपर टू है, ठीक है, जिसकी आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी चौदह सौ निन्यानवे में। हमारे सपोर्ट टीम के नंबर हैं, इनसे आप बात कर सकते हैं। इसके अलावा आपको कोई भी डाउट हो, कुछ भी पूछना हो टेस्ट सीरीज के बारे में तो आप कमेंट कर सकते हैं, सपोर्ट टीम से बात कर सकते हैं। और हो सके तो दोस्तों जितना जल्दी हो सके टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करो, क्योंकि टाइम बहुत कम है। अभी आप अपनी गलतियों को पहचानोगे तभी आप उनको करेक्ट कर पाओगे, वरना तो टाइम निकल जाएगा तो फिर गलतियां सुधरती नहीं है, वो फिर आप एग्जाम में जाके रिपीट करोगे। So this is all for today, thank you so much. उम्मीद करता हूं कि ये सेशन आपको हेल्प करेगा। बाकी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट सेशन में।